शिव जी shivdooti से बोले, अब हम आप लोगों को जो भोजन देंगे वह अपूर्व होगा, जो किसी ने कभी खाया ही न होगा वह हम आप लोगों का खाने को देंगे। हमारे नाभि के नीचे गोल गोल दो फल के आकार के andkosh हैं, सो तुमको देते हैं, उन्हीं का भक्षण करो, इस भोजन से तुम्हारी श्रेष्ठ तृप्ति होगी। तब उन देवियों ने कहा,
यह तो आपने महाप्रसाद दिया व हंसकर प्रणाम करके सबकी सब खड़ी रही। padma puran Shrishti Khand Adhyay 31 Shlok 124 से 128।
महादेव जी कहते हैं कि जो मनुष्य इसका उत्साह दीपमालिका के दिन करेंगे, andkosh बनाकर उनमें चने भरेंगे व पुआ व पूरी करेंगे, उनका बंधु व स्वजनों से युक्त होकर वैशच्छेद कभी न होगा, अपुत्र पुत्र पावेगा, धन का अस्थि धन पावेगा। padma puran Shrishti Khand Adhyay 31 Shlok 131 से 132।
अल्लाह फरमाते हैं, जब हमारे फरिश्ते उनकी आत्मा निकालने आते हैं तो उनसे पूछते हैं, कहाँ है वो झूठे भगवान जिनको तुम अल्लाह की जगह पुकारा करते थे? वो रोएंगे और कहेंगे उन्होंने हमें हरा दिया, और वो कबूल करेंगे कि वो काफिर अल्लाह का इनकार करने वाले थे। कुरान मजीद सात डॉट पैंतीस सैंतीस।